दुस्तो आज की वीडियो में मैं आपको ग्रेट खाली की जिन्दगी की कुछ ऐसी बाते बताने वाला हूँ जिने शाहिद ही कुछ लोग जानते हो। दुनिया भर में दग्रेट खाली के नाम से मशूर इंडियन रेसलर का असली नाम बहुती कम लोग जानते हैं। एक असली नाम दलीप सिंग राणा है दलीप सिंग राणा रेसलिंग में आने से पहले पंजाब पुलिस में थे इनका सीना 63 इंच का जोकी व्रेकॉड है इनकी हाइट साथ फिट एक एक इंच है और इनका वेट 157 किलोग्राम है जाहिर से बात है कि जिसके हाइट और वेट इतना ज्यादा हो तो उसके खाने के खुराक भी ज्यादा ही होगी WWE World Heavyweight Champion The Great Khali ने अपनी आटो बाइग्राफी में बताए कि वो डेली लगभग 500 ग्राम ड्राइफ रूट्स, 3 किलो ग्राम चिकन और 30 रूट्या खाते हैं और इसके लावा वो 5 लिटर दूद भी पीते हैं खली शराब बिलकुल भी नहीं पीते और डॉपिंग एनि ड्रग्स लेकर फाइट करने के मामले भी इनका रिकार्ड बहुत साफ सुतरा है शराब और ड्रग्स तो बहुत बड़ी चीज हो गई इन्होंने कभी स्मोकिंग भी नहीं की है दिलेप सिंग राणा का नाम दग्रेट खली हिंदु देवी माता काली के नाम पर पड़ा है जो आंतरिक शक्ति का प्रतीक माने जाती है खली दुनिया भर में रेसलिंग के सबसे लंबे खिलाडी है और ये अपनी हाइट के वज़े से ही हमेशा दूसरे रेसलर्स पर भारी पड़ते हैं दिलेप सिंग राणा एक किसान थे और अपने पिता के साथ खेती किया करते थे लेकिन पहली बार साथ अक्टूबर संद 2000 को यानि आज से लगबग 19 साल पहले उन्होंने प्रो रेसलिंग की दुनिया में कदम रखा था खली सामान्य शरीर के मालिक नहीं है और यही वज़े की वै पूरी तरह से स्वास्त भी नहीं है खली बच्पन से ही एकरो में गाली नाम की बिमारी से पीडित हैं जिसकी बज़े से उनका शरीर ऐसा धारन तरीके से भीमकाय है इसी रोग की बज़े से उनका चेहरा अजीब सा दिखता है और आवाज भी अजीब सी लगती है ये बिमारी उनके परिवार में सिर्फ उनहीं को है इसलिए उनके परिवार में बाके सभी लोग की कद काठी सामान्य है खली की शोरावस्था में इस बिमारी की वज़े से अपने भारी भरकम शरीर से परिशान रहे हैं और खली ने ये स्विकार भी गया है कि अपनी लंबी कद काटी से पहले उन्हें बेहद शर्म आती थी खली पंजाब पुलिस में रहते हुए बॉडी बिल्डिंग किया करते थे और इसी कारण से वेव 1997 और 1998 के मिस्टर इंडिया रह चुके हैं खली बताते कि उन्होंने अपने करियर के शुरुआत में पैसो की काफी दिक्कत हुई थी लेकिन आज वो रेसलिंग के दुनिया के बेताज बादशाह हैं और उनके पास दौलत की कोई कमी नहीं है खली बले ही अमेरिका जाकर बेहद मशूर हो गए हों लेकिन वो अपने गाउं को आज भी नहीं भूले हैं और गाउं के विकास के लिए वो पैसे दान करते हैं बले खली आज एक इंटरनेशनल स्टार हैं लेकिन कभी वो समय भी था जब वो सड़क के किनारे पत्थर तोड़ा करते थे और इसी दोरान पुलिस आफिसर एनस भुलर की नजर उन पर पड़ी थी और वो पंजाब पुलिस में भुलर की कहने पर ही आई थे ग्रेट खली की मार में इतना दम है कि साल 2001 में ब्रेन आउंग नाम के एक रेसलर के साथ मैच में जब खली ने उन्हें उठा कर पटका तो ब्रेन आउंग की मौके पर ही मौत हो गई थी जिस पर आउंग के परिवारवालों को उस प्रमोशनल इवेंट कमपनी ने एक दशमलव तीन मिलिन डॉलर का मौफ़ज़ दिया था अंडर्टेकर के करियर का सबसे खतरनाक मैच 2006 में खली के साथ रहा था इस फाइट के लिए ग्रेट खली ने अंडर्टेकर को चैलेंज कर पीटा था साल 2007-2008 में खली ने वर्ल्ड हैवी वेट चेंपिनशिप का खिता इस दोरान उन्होंने शौन माइकल के साथ-साथ कई पहलवानों को हराया अंडर्टेकर के अलावा खली का मकावला कई और बड़े पहलवानों जैसे जौन सीना, केन, बिग शौदी के साथ हो चुका है आपको ये बात जानकर हैरानी होगी खली विकलांगों की श्रेणी में आते हैं और यही कारणे की साल 2009 के पैरा ओलम्पिक में उन्हें ब्रांड एम्बेस्टर बना गया था आज खली को लोग सिर्फ एक रैसलर के तोर पर ही नहीं बलकि एक्टर के तोर पर भी जानते हैं यह बॉलिवड और हॉलिवड फिल्मों में बतौर एक्टर काम कर चुके हैं खली बॉलिवड फिल्म कुष्टी और रामादा सेवियर में एक्टिंग कर चुके हैं और ये हॉलिवूड फिल्म दा लोंगेस्ट यार्ड गेट समार्ट और मैग गरबर जैसी फिल्मों में भी चमक बिखर चुके हैं इसके लावा ये बिग बॉस के सीजन चार में भी भाग ले चुके हैं साल 2012 में आपरेशन कराने के लिए खली ने रेसलिंग को अलविदा कह दिया था और इस समय वो भारत में ही रहकर सुकून की जिन्द की जी रहे हैं लेकिन सुत्रों के हवाले से खबर मिले कि वो जल्द ही रिंग में वापसी करने वाले हैं दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेर जरूर करें धन्यवाद